अब तक इस बात की चचा थी कि 14 अप्रिल को दो बड़ी फिल्म के बीच बड़ा युद होने वाला है और वो फिल्म में है KJF2 और जर्सी इस क्लाश को लेकर किसी को इस बात का डाउट ही नहीं था कि कौन से फिल्म सबसे ज्यादा बॉक्स आफिस पर बंबर ओपनिंग दे अब सवाल यह है कि अचानक मेकर्स ने ये मूफ क्यों उठाया जब पहले उन्होंने बड़ी कॉन्फिटेटली कहा था कि ये दो अलग फिल्मे है और इनके बीच कोई कॉमपटेशन नहीं है तो इसके पीछे तीन बड़ी वज़ा है नमो वान, KJF2 साउथ की बड़ी फिल्म है और साउथ की फिल्म में नौद बेल्ट में क्या हंगामा कर रही है उसका सबूत पुशपा और ट्रिपल आर जैसी फिल्म है और KJF2 को लेकर लोगों में ऐसा क्रेज है जैसे बाहु बली चू के लिए था और वही अब KJF2 के कहानी ओडियन्स के लिए रियल है और इसी वज़े से पहले पार्ट में बंपर कमाई की थी लियाज इसके पार्ट 2 का भी बेसबरी से वेड है लेकिन वहीं जर्जी एक साउथ फिल्म का रिबेक है यानि जर्जी की कहानी लोग पहले देख चुके है और हिंदी उखसान चले उन्होंने अर्जुन डिडी का रिमेक किया कबीर से और यह फिल्म शाहिद कपूर की आक्टिंग की वज़े से चले और यह उनकी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी और में भी शाहिद जर्जी में अपनी परफोर्मेंस पर ही रिलाई कर रहे हैं औ और ऐसे में मों KGF2 जैसी बड़ी ब्रांड फिल्म से क्लाश होगी तो डेफिनेटली फिल्म की कमाई पर इंपाक्ट तो पड़ता और शाहिद यह बिल्कुल नहीं चाहते कि उनकी महनत उनके पिता पंकच कपूर और आक्ट्रस मृनाल छाकुर की महनत बेकार चाहिए तो ऐसे में तीन बड़े रीजन्स की वज़े से रौके भाई के तुफान से डर गए शाहिद कपूर